हेलो बच्चों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का द्रोण स्कूल पर। बच्चों आज हम फिर से Mental Ability के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो जो बच्चे नवोदय विद्यालय की तैयारी कर रहे हैं या फिर sainik school, दोनों बच्चों के लिए क्लासेस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। नवोदय विद्यालय में जिस पैटर्न में पेपर पूछा जाता है एग्जाम में, Mental Ability के जो क्वेश्चंस होते हैं जिस सीक्वेंस में पूछे जाते हैं सेम उसी सीक्वेंस में मैं आपके लिए क्वेश्चंस लेकर आया हूं। एक एक कॉन्सेप्ट समझाऊंगा, सब कुछ क्लियर करते हुए चलूंगा, ठीक है। तो आपको कॉन्सेप्ट समझना है, कौन से जो ऑड मैन आउट में क्या किया जाता है, सिमिलर फिगर में क्या किया जाता है, जब मिरर की बात आए तो क्या किया जाता है, जब पेपर फोल्ड करना हो तो कैसे उसको सॉल्व किया जाता है, सब कुछ एक एक चीज मैं समझाऊंगा। साथ में बात करें sainik school की, तो वहां पे नॉन वर्बल, वहां पे क्या होता है कि जो अपने इंटेलिजेंस के आते हैं उसमें वर्बल और नॉन वर्बल दो प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं। तो जो वर्बल आते हैं वो तो अलग से मैं पढ़ा देता हूं, ठीक है, और नॉन वर्बल वाले जो ये जो नवोदय विद्यालय में जो डायग्राम वाले क्वेश्चन आते हैं वही नॉन वर्बल रीजनिंग के अंतर्गत आते हैं क्लास सिक्स sainik school में। तो दोनों बच्चों को स्टार्टिंग से देखते हुए चलना है और सबसे पहले आप सभी को वीडियो को लाइक करना है और अपने दोस्तों भाई बंधु को शेयर करना है। और अगर आप अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करना तो भूलना ही नहीं है, क्योंकि जितने भी पढ़ाई से रिलेटेड या इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियो आए सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आए, ठीक है। आपको तो पता ही है क्या करना होता है, जो भी क्वेश्चन दिखाऊं सीधा आप कमेंट बॉक्स में आंसर लिखिए, मैं समझाता हुआ चलूंगा। अगर बीच में मेरे को लगा कि आप कॉन्सेप्ट समझ गए हैं तो बीच में एक आध क्वेश्चन मैं होमवर्क भी दे सकता हूं, ठीक है। तो आप सभी को आंसर देते हुए चलना है, बाकी मैं समझाऊंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला जो सेक्शन आता है आपका कि ऑड मैन आउट, ठीक है, मतलब भिन्न आकृति या फिर असंगत। इसमें ऐसा है कि जो चार आकृतियां दिख रही है उसमें से तीन आकृतियां किसी ना किसी प्रकार से संबंधित होंगी, कोई एक आकृति होगी जो सबसे अलग है। बताइए सबसे अलग है कौन सी आकृति सबसे अलग है? देखिए ये है जल की बूंद, ठीक है, पानी, और ये क्या है, बादल है, बादल में पानी है तो बादल, बादल से आखिर वर्षा तो होती है ना, तो ये तीनों क्या है, ए बी और डी किसी न किसी प्रकार संबंधित है। ए सी और डी, ए सी और डी किसी न किसी प्रकार से संबंधित है। ऑप्शन बी क्या है, चंद्रमा है, क्या है, चंद्रमा, ठीक है, तो ये अलग है, ऑप्शन बी अपना सही है। नेक्स्ट देखिए, अब इसको बताइए आप, सिंपल सा, ये जो चार आकृतियां दिख रही हैं इसमें से कोई तीन किसी न किसी प्रकार से सेम लॉजिक फॉलो कर रही होंगी, कोई एक ही आकृति होगी जो बिल्कुल अलग होगी, बस वही आपको बताना है। तो बता दीजिए, सिंपल सा है ना, बहुत ही सिंपल है। देखिए क्या हो रहा है, सभी में क्या हो रहा है, मछली मछली के जैसे दिख रहे हैं, ठीक है। एक देखिए यहाँ पे ऐसा गोला है और बाकी इस साइड दोनों गोले हैं, ठीक है। यहाँ पे भी देखिए आप एक गोले इस साइड है, बाकी उसके अपोजिट में देखिए इधर है, उसके अपोजिट में दो है, इधर है, इसके अपोजिट में दो है। इसमें देखिए सब कुछ अंदर ही है ना, ये देखिए सब कुछ अंदर ही है, बाकी सब में देखिए यहाँ है, बाकी अपोजिट में दो बाहर है, बाकी इसमें अंदर है, तो ये सबसे अलग हुआ। हमारा आंसर हो गया ऑप्शन सी। बाकी तीनों में सेम लॉजिक है, बस उसको ऐसा घुमा दिया गया है, इसका उसको ऐसा घुमा दिया गया है, बस वही है, बाकी लॉजिक सेम लगा है, ऑप्शन सी सबसे अलग है। अब देखिए फिगर मैचिंग करना है, समान आकृति बताना है हमको, तो जो दिख रहा है यहाँ पे उसको आप यहाँ देख लीजिए ना, सिंपल सा है। बताइए कौन सा ऑप्शन आ रहा है आप सभी का, ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी। देखिए ए बने हैं तो ए कहाँ कहाँ बना हुआ है, देखिए ये ऑप्शन हो नहीं सकता, सी नहीं हो सकता, हो सकता है तो बी और डी। अब बी और डी में से हमको पहचानना है कौन सा होगा, कौन सा होगा बताइए। देखिए ये जो बीच में जो गोल बना हुआ है ये क्या है, इससे देखिए इसका डिस्टेंस देखिए इतनी दूरी पर है ना, यहाँ पे देखिए ये पास में है, ठीक है, और ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे भी दूरी देखिए इसमें नज, यहाँ पे एकदम नजदीक है, तो ये ऑप्शन कट गया, ऑप्शन बी अपना करेक्ट है, ठीक है। इसमें भी थोड़ा लॉजिक था, लॉजिक मतलब थोड़ा सा सिमिलर टाइप से था ना, दो जब सिमिलर आ जाए तो थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, सब मैं समझा दूंगा, ठीक। अब इसको देखिए, इसमें कौन सा सही लग रहा है, similar figure A B C D, कौन सा आपको परफेक्ट आंसर लग रहा है? जो इस साइड हो, इस साइड कहाँ कहाँ पे दिख रहा है, ये तो हो नहीं सकता कि बीच से कटा हुआ है, ये काट दीजिए, इस साइड इसको भी काट दीजिए। ऑप्शन ए और बी, ये देखिए क्या है, ये सीधा एकदम सीधा नहीं है ना, देखिए ये सीधा है, ऑप्शन ए अपना क्या है करेक्ट आंसर, ठीक है। पैटर्न को कंप्लीट करना है, पैटर्न को कंप्लीट करना है, तो पैटर्न तो आप कंप्लीट कर ही लेंगे। ए का संबंध किससे, जेड से, मतलब अल्फाबेट जो अंग्रेजी वर्णमाला उसका पहला अक्षर ए, आखिरी जेड, तो पहला, उसी के बाद दूसरा क्या है बी, स्टार्टिंग से अपोजिट से देख लीजिए, ए और बी दूसरे नंबर पे, पीछे से देखिए तो वाई जेड, जेड के पहले क्या था वाई, तो यहाँ पे आ जाएगा वाई, वाई है क्या अपने ऑप्शन में, जी हाँ, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है। अब, अब इसमें देखें सेम देखिए, ये तो पूरा ऐसा माया जाल लग रहा है ना, माया जाल पूरा ऐसा लग रहा है कि जाल बना हुआ, मकड़ी का जाल, इसको आपको पूरा करना है। चलिए मकड़ी के जाल को पूरा कीजिए आप सभी। कुल मिला के बात ये होगी, सबसे पहले आप मेन चीज को पकड़िए, देखिए ये देखिए ऐसा बन रहा है, यहाँ पे ऐसा बन रहा है, ऐसा बन रहा है और ये ऐसा बन रहा है, ऐसा बन रहा है और ये ऐसा बन रहा है। तो यहाँ पे कैसा बनेगा आप देखिए, यहाँ पे ऐसा कुछ बनेगा, ऐसा, ठीक है, ऐसा बनेगा। तो ऐसा कहाँ पे दिख रहा है आपको, ऑप्शन डी में दिख रहा है, डी में दिख रहा है। और बीच से क्या हुआ, ऐसा बनने के बाद बीच से ऐसे लाइन से काट दिया गया है, तो इसको भी हम ऐसे काट देते हैं, तो ऑप्शन डी अपना करेक्ट है, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट आ रहा है सभी का। ये देखिए दोनों इस साइड ऐसे के हुए हैं तो ऊपर से भी ऐसे हो जाएंगे, ऐसे और नीचे से ऐसे, ठीक है, ऑप्शन डी अपना करेक्ट आंसर है।
और कोई, हाँ ठीक है, वही है ना, ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखा जाए, अच्छा नवोदय विद्यालय की अगर आप तैयारी करें अभी 2023 के लिए, आपका एग्जाम कब है? 29 अप्रैल को, तो आप अर्जुन बैच लेकर बहुत ही अच्छे ढंग से अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। इसमें आपको कंप्लीट वीडियो लेक्चर मिलेंगे, ठीक है, लेक्चर कंप्लीट होना, एक्सरसाइज क्वेश्चंस मिल जाएंगे। जैसे आपका चैप्टर कंप्लीट होता है, आपका चैप्टर का टेस्ट होगा, ताकि जितना कुछ पढ़ा आप अप्लाई कर पा रहे हैं या नहीं, सब कुछ समझ आ रहा है या नहीं, सब कुछ आपको टेस्ट के माध्यम से पता चलेगा। टेलीग्राम ग्रुप होगा जहां पे आपके जैसे ही बच्चे होंगे, जो पढ़ने वाले बच्चे होंगे, उनके नए क्वेश्चंस आएंगे, कुछ डाउट्स आएंगे, सब कुछ क्लियर होगा, ठीक है। और कुछ तो बच्चे ही क्लियर कर देते हैं या फिर कुछ अलग से डाउट आते हैं तो हम वीडियो आपके लिए बना देंगे उससे रिलेटेड। ये कॉन्टैक्ट नंबर है और आप इनरोल करके बहुत ही अच्छे ढंग से जल्दी तैयारी करने, जैसे आपके दो महीने बचे हुए हैं और कितना ही डिले करेंगे आप, अगर आप, आपको बेसिक नॉलेज है अच्छे से तो स्टार्ट कीजिए तैयारी, ठीक है। पूरा बेसिक से पढ़ाया जाएगा आपको। नवोदय अल्फा बैच, जो बच्चे अभी क्लास फोर्थ में है, नेक्स्ट ईयर के लिए नवोदय विद्यालय की तैयारी करे कर रहे हैं, उनके लिए हमारा नवोदय अल्फा बैच है। तो नवोदय अल्फा बैच से आप बहुत ही अच्छे ढंग से तैयारी कर सकते हैं। Navodaya ten mock test, exam से पहले मॉक टेस्ट का महत्व तो बहुत ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि जो भी पढ़ा, जितना भी पढ़ लिया, सब कुछ आप टेस्ट देने की बारी है ना, अप्लाई करेंगे उस चीज़ को कि हमने जो, हम जो पढ़ कर आए हैं उस चीज़ को, जिस सिलेबस बेस्ड, तो ऐसा नहीं कुछ चीज़ छूट गया हो या फिर किसी पैटर्न, उसी पैटर्न में हम सब कुछ बना ले रहे हैं, लेकिन हमारी जो समय सीमा है, टाइम दो घंटे, क्या दो घंटे में बना पा रहे हैं, हम पूरे सौ नंबर ले आ रहे हैं, लेकिन समय हमको लग रहा है ढाई घंटे, तो कोई मतलब है क्या? हमको तो दो घंटे में पूरे नंबर लाने हैं ना, दो घंटे का समय है, तो यहाँ समय के अनुसार भी होगा, अनलिमिटेड अटेम्प्ट भी होगा, सिलेबस के अनुसार क्वेश्चन होंगे और रैंकिंग होगी कि आप कौन से रैंक में आए हैं। तो आप हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम दोनों में उपलब्ध है, मॉक टेस्ट ले सकते हैं, ठीक है। नवोदय पचास मॉडल पेपर, पचास मॉडल पेपर यानी चार हजार क्वेश्चन, फिर कुछ बच जाएगा क्या? कुछ भी नहीं बचेगा, सब कुछ कंप्लीट, ठीक है। चार हजार क्वेश्चन है, हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम दोनों में मॉडल पेपर है। द्रोण स्कूल के ऐप के अंदर जाइए और आप मॉडल पेपर ले सकते हैं, डाउनलोड इसका पीडीएफ भी कर सकते हैं, इसके वीडियो सॉल्यूशंस मिल जाएंगे, जो भी मॉडल पेपर के अंदर क्वेश्चन होंगे उसके वीडियो सॉल्यूशन आपको मिल जाएंगे। सिलेबस के अनुसार क्वेश्चन होंगे, सिलेबस के अनुसार सब, जो सिलेबस उसी के अनुसार तो क्वेश्चन, तब तो प्रैक्टिस होगी ना एग्जाम की, ठीक है। तो इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा। आप चार हजार क्वेश्चन कर लीजिए, दो हजार Mental Ability के, फिर मैथ्स के एक हजार क्वेश्चन, इसके बाद फिर लैंग्वेज के हिंदी और इंग्लिश, ठीक है। और ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर मैं आपको बार बार बता रहा हूँ। सैनिक अल्फा, sainik school का कल जैसे आपने देखा होगा रिजल्ट आया है, ठीक है। अब क्या होगा, कुछ बच्चे सफल हो गए, क्वालिफाइड लिखा होगा तो इसका मतलब सिलेक्शन नहीं हुआ, उसके बाद आगे भी तो प्रोसेस है ना। और जिनके नहीं लिखा, अगर उनके पास है, एलिजिबल है नेक्स्ट ईयर के लिए, यानी एज उनकी लाई कर रही है, यानी दो हज़ार बारह, एक अप्रैल दो हज़ार बारह, एक अप्रैल दो हज़ार बारह से तीस मार्च दो हज़ार चौदह के बीच जन्म हुआ उनका, तो फिर वो नेक्स्ट ईयर भी एग्जाम दे सकते हैं, ठीक है। जो अभी दिए हैं वो भी sainik school के लिए बात हो रही है ना, नवोदय में दोबारा एग्जाम का कोई प्रावधान नहीं है, ठीक है।
सैनिक अल्फा बैच आप नेक्स्ट ईयर 2024 के बच्चों के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। उसी प्रकार सैनिक मॉक टेस्ट जैसा मैंने बताया नवोदय के लिए मॉक टेस्ट के लिए, उसी प्रकार sainik school का मॉक टेस्ट है, ठीक है। इसमें भी अब जैसे टाइमली है तो इसमें ढाई घंटे मिलेंगे, क्योंकि ढाई घंटे का पेपर होता है sainik school का, नवोदय का दो घंटे का, तो जैसा पेपर उसी तरीके का टाइम मिलेगा, उतना जितना दिया जाता है, ठीक है। तो आप six two six zero course से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो six two six zero three double eight three six one पर हमको कॉल कर सकते हैं, ठीक है। इस नंबर पे कॉल कीजिए और इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। आपको एक मैं कूपन कोड दे देता हूँ, alpha ten, alpha ten coupon code apply करके आप दस प्रतिशत की छूट पा सकते हैं, ठीक है। A L P H A one zero alpha ten coupon code, ठीक है। ये देखिए अब फिगर सीरीज कंप्लीट करना है, फिगर सीरीज को कंप्लीट, सीरीज को पूरा करना है। तो सीरीज में क्या आर बना हुआ है, आर बना हुआ है, साथ में एक ऐसा है, ठीक है। अब उसको ऐसा घुमा दिया गया, ऐसा घुमा दिया गया, ऐसा घुमाने के बाद क्या देखिए घुमाया तो जा रहा है ना, उसको ऐसा घुमा दिया गया, ऐसा घुमाने के बाद उसको ऐसा नाइन्टी डिग्री घुमाया जा रहा है, इसका दिया ऐसा हो जाएगा, ये इधर आ जाएगा ऊपर साइड। तो ऊपर साइड कहाँ कहाँ दिख रहा है हमको, ये दोनों ऑप्शन काट दीजिए, या तो सी हो सकता है या तो डी हो सकता है, सी हो सकता है या डी। अब इसको देखिए ये किस डायरेक्शन में घूम रहा है, देखिएगा ना, जो आर है वो ऐसा घूम रहा है, ऐसा, ठीक है, ऐसा। अब जो ये बना हुआ है वो कैसा घूम रहा है, पहले ऐसा हुआ, फिर ऐसा हुआ, फिर नीचे साइड, नीचे साइड जिसमें होगा वो सही है। बताइए नीचे साइड किसमें है, ऑप्शन सी या डी? ऑप्शन डी, अपना ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट है। अब देखिए, अब इसको बताइए मुझे, यहाँ क्या हो रहा है, पत्ती का आधा भाग, फिर पत्ती को पूरा कर दिया, एक तरफ फिल कर दिया गया, फिर देखिए दूसरा भाग आया तो इधर को फिल कर दिया जाएगा जो भी आएगा, तो ऑप्शन क्या है अपना बी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट देखिए एनालॉजी, ठीक है, एनालॉजी। अब बताइए इसको, जिस प्रकार बाल्टी का संबंध मग से है, बाल्टी का संबंध किससे है, मग, मग्गा जानते हैं ना, बाल्टी का संबंध किससे है, मग से। उसी प्रकार चाय, चाय का जो कप है वो किससे संबंधित है, प्लेट से, ठीक है, ऑप्शन डी प्लेट से संबंधित है। अब देखिए इसमें बताइए आप, इसमें क्या आंसर आ रहा है आपका, देखिए क्या हो रहा है, सभी को जोड़ना है, बारह प्लस छह प्लस तीन प्लस तीन, तीन तीन छह छह बारह और बारह और बारह चौबीस, ठीक है। उसी प्रकार इसको जोड़िए आप, दस और एक ग्यारह, ग्यारह सात अठारह, अठारह और दो बीस, कहीं है क्या ऑप्शन में बीच में बीस ऑप्शन, ठीक है, बीस हो गया अपना डी ऑप्शन सही है। अब देखिए ज्योमेट्रिकल फिगर को हमको कंप्लीट करना है, ज्यामितीय आकृति। तो ज्यामितीय आकृति में क्या बताया था मैंने कि ज्यादातर क्वेश्चन जो होते हैं वो किसके होते हैं, स्क्वायर के, गोला, रेक्टेंगल, कभी कभी पेंटागन, हेक्सागन का क्वेश्चन आता है। देखिए आ गया पेंटागन का क्वेश्चन, ठीक है। अब इसको बताइए ये कौन सा होगा, इसका, इसका आंसर बता दीजिए मुझे, इसका आंसर बता दीजिए, सिंपल सा है। देखिए इसको हमको क्या करना है, कंप्लीट करना है ना।
ठीक, यहाँ तक आया, इसके बाद ऐसा ऐसा, तो हमको चाहिए कितना, इतना भाग, इतना भाग चाहिए, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन दिख रहा है हमको, देखिए ऑप्शन सी सीधा दिख रहा है, ऑप्शन सी, और कोई दिख नहीं रहा है। जो क्या है इस, इस शेप में हो, देखिए इस शेप में केवल यही वाला पार्ट है, उसको ऐसा घुमाइए, इसको घुमा भी सकते हैं ना, ज्योमेट्रिकल फिगर में जो कटा हुआ भाग है उसको घुमाया भी जा सकता है, तो ऑप्शन सी अपना करेक्ट है। अब देखिए, अब इसको कंप्लीट कीजिए, फिर से स्क्वायर आ गया। अब देखिए इसको कौन कंप्लीट करके बताएगा मुझे, कंप्लीट करें इसको भी, चलिए करते हैं। सिंपल सा दिखता हार्ड है, ठीक है। इसको आपको क्या स्क्वायर को यहाँ तक ले जाना है, ठीक है, यहाँ तक ले गए, इसका नीचे आइए, ऐसा आइए, इसका ऐसा आइए, ठीक है। अब दूसरे कलर से मैं आपको लेके बता देता हूँ आप भी, ठीक है। अब देखिए ये चीज़ तो होगी ही, ये चीज़ें तो ऐसी आएंगी ही, ऐसा चाहिए हमको, बताइए कहाँ दिख रहा है आपको ऐसा, और ये जहाँ भी ऐसा लाइन हो जाएगी, बताइए ऐसा चित्र कहाँ पे दिख रहा है आपको, ठीक है। ऑप्शन ए हो सकता है, ठीक हो सकता है, ये क्यों नहीं हो सकता, ये क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि देखिए ये हमको सीधी ऐसी लाइन चाहिए, तो ये यहाँ से ऐसा फिर ऐसा हो गया, तो ये काट दिया गया। अब इसको देखिए, अब इसको घुमा दीजिए आप इस ये, ठीक है। हमको अब इतनी छोटी लाइन, इतना देखिए ये बीच का जो डिस्टेंस है वो इतना ज़्यादा बड़ा है, ठीक है, तो ये हो नहीं सकता क्योंकि इतना साइज को भी काट दीजिए। अब देखिए ऑप्शन सी और ऑप्शन डी में हम कंफ्यूज है, इसमें ऊपर तक गया ही नहीं है तो इसको काट दीजिए, ऑप्शन सी अपना करेक्ट है, ठीक है। ऑप्शन सी क्यों करेक्ट है और देखा जाए, इसको आप ऐसा पलटिए ना, इसको ऐसा घुमा दीजिए तो वहां पे फिट हो जाएगा, हो जाएगा ना, तो ऑप्शन सी अपना करेक्ट है, ऑप्शन सी। अब नेक्स्ट देखें, अच्छा मिरर इमेज में पहुंच गए क्या इतने जल्दी, ठीक है। मिरर इमेज, अब मिरर इमेज नीचे की ओर है तो देखिए नी, नीचे की ओर है तो तीर तो इसी साइड रहेगा, नीचे हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, कर दीजिए उल्टा, आप उल्टा कर दीजिए, तो एक ही जगह तो दिख रहा है जो तीर इस साइड दिख रहा है हमको नीचे की ओर, तो ऑप्शन बी अपना करेक्ट डायरेक्ट। आपको चेक करना कैसे, मिरर नीचे रखा हो, यहाँ हमेशा यहाँ नहीं मानना है ना, उसको ऐसा उल्टा कर दीजिए, नीचे है तो ये जो तीर जो ऊपर था वो नीचे हो जाएगा, तो नीचे केवल एक ही तीर दिख रहा है, तो आंसर अपना बिल्कुल सही है, ठीक है। अब इसको देखिए सामने रखा हुआ है तो ये जो वाला पार्ट है, देखिए ये वाला जो पार्ट इस साइड है उसको ऐसा घुमाइए तो ये उस साइड चला जाएगा, तो देखिए उस साइड टच होते हुए कहीं है क्या, ऑप्शन कौन सा हो जाएगा अपना, बताइए कौन सा होगा, ऑप्शन ए में हो सकता है, केवल यही तो हो सकता है, बाकी कुछ नहीं, ऑप्शन ए अपना करेक्ट है।
अब इसको देखिए, पेपर फोल्डिंग कटिंग, इसमें बच्चों को दिक्कत आती है, बोल रहे थे, ठीक है। तो क्या करना है, पेपर को फोल्ड करना है, फिर कट करना है, फिर पेपर को खोलना है, ठीक है अपने को। तो यहाँ पे गोला दिया हुआ है, वृत्त दिया हुआ है, वृत्त को बीच से पहले मोड़ा गया, बीच से मोड़ने के बाद हमने क्या किया, बीच से मोड़ने के बाद देखिए यहाँ से ऐसा मोड़ा हुआ है ना, यहाँ से मैं टिक लगा, ठीक है, ये मुड़ा हुआ है। उसके बाद उसको अंदर मोड़ दिया गया, मोड़ने के बाद यहाँ पे क्या किया गया, यहाँ पे एक गोला कर दिया गया। जब इसको यहाँ से मोड़ा गया है, उसको वापस खोला जाएगा तो यहाँ पे भी तो एक गोला होगा ना, यहाँ पे भी एक गोला होगा। अब यहाँ एक गोला यहाँ और एक गोला यहाँ, ऐसा हो गया, ठीक है। अब जब इसको बीच से भी तो मोड़ा गया है ना, फिर ऐसा खोला जाएगा तो एक गोला यहाँ हो जाएगा और एक गोला यहाँ हो जाएगा, तो चार गोले होंगे। तो चार गोले कहाँ पे दिख रहे हैं, वो भी ऐसे सीक्वेंस में कहाँ पे दिख रहे हैं, ऑप्शन डी अपना करेक्ट है, ठीक है। अब इसको देखिए, ट्रायंगल है, ट्रायंगल को कैसे किया गया है, ये जो वाला इतना पार्ट है उसको ऐसा मोड़ा गया, इसके बाद इधर के पार्ट को मोड़ा गया, इसके बाद ऐसे पार्ट को मोड़ा गया, तो एक यहाँ पे ऐसा गोला किया गया। तो जब इसको सब तरफ को इतना इतने भाग को मोड़ा गया तो ऊपर जाएंगे तो यहाँ भी गोला बन जाएगा, यहाँ भी गोला बन जाएगा, यहाँ भी गोला बन जाएगा। तो कौन सा सही है आपका, बताइए कौन सा सही है? यहाँ जहां पे गोला बना वहां तो रहेगा ही ना, तो ये गोला कहां पे दिख रहा है केवल, देखिए ये तो आपको उल्टा तो होगा नहीं, ठीक है, तीन गोले नहीं होंगे, चार गोले होंगे, इसको काटिए, ये भी नहीं होगा, ऑप्शन बी अपना करेक्ट है। नेक्स्ट देखिए, स्पेस विजुअलाइजेशन यानी आकृति का निर्माण करना है, जोड़ के आकृति बना दीजिए। चलिए बनाइए, ये तो सिंपल से एक दो तीन चार, एक दो तीन काट दीजिए, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ये रुकिए, एक दो तीन चार, इसमें रुकिए, लेकिन ये बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं है, ठीक है। तो अब देखिए इसको मान लीजिए एक मान लेते हैं, इसको दो, इसको तीन, इसको चार, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया एक, इसके बाद ये हो गया दो, इसके बाद ये हो गया अपना तीन और चार। देखिए सेम टू सेम है, यहाँ से उसको जोड़ दिया गया, ठीक है। इसी प्रकार से ये आपके लिए होमवर्क है, आपके लिए क्या है, ये होमवर्क है, आपके लिए होमवर्क है। इसको भी जोड़ना केवल है, देखना है कि एक दो तीन है तो यहां पे कितने हैं, एक दो, एक दो, ठीक है। ऐसा देखते हुए चला, मैं अभी आपको नहीं बताऊंगा, सिंपल सा है इसका होमवर्क, एक ही होमवर्क दिया मैंने, इसका आंसर आप सभी को लिखना है। अब एम्बेडेड फिगर, छिपी हुई आकृति यानी समाहित आकृति बतानी है आपको, ये आकृति कहां छिपी हुई है, तो कौन बताएगा बताइए, आप सभी बता लेंगे ना, ये चीजें कहां पे छिपी हुई दिख रही हैं आपको। तो देखिए इसको आप देखिए स्टार्ट कीजिए, जब आप यहां से ऐसा नीचे आएंगे, यहां से ऐसे आएंगे और यहां पे ऐसे ऊपर जाएंगे, ऊपर जाएंगे, ऊपर जाएंगे, ठीक है, और यहाँ पे लाइन देखिए ये गोला, तो ये हमारा आंसर ऑप्शन सी हो गया, हो गया ऑप्शन सी। अब देखिए इसमें बढ़े, अब इसको देखिए ये कहाँ मिल रहा है आप सभी को, इतने सारे डायग्राम दिख रहे हैं, सब में ऐसा लग रहा है कि हमको मिल सकता है, जरूर मिल सकता है, खोजिए। ये थोड़ा सही लग रहा है, देखा जाए इसको कंप्लीट किया जाए, इसके बाद यहां तक आए, ऐसा ऐसा, एक और नीचे भी तो है ना, ऐसा और ऐसा यहाँ गोला यहाँ गोला, यही तो सही है अपना आंसर, ऑप्शन बी अपना करेक्ट है। देखिए हमने इतने जल्दी महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया, ठीक है। तो आप सभी को कमेंट बॉक्स में आंसर देना है, जिस सेक्शन में दिक्कत आ रही है उसको बताना है, क्योंकि मैं आपके लिए लगातार Mental Ability के क्वेश्चन लेकर आ रहा हूं। इतने क्वेश्चन से आप प्रैक्टिस करें धीरे धीरे। अर्जुन बैच अगर आपने तैयारी अच्छे से और अच्छे से करना चाहते, पूरा एक एक कॉन्सेप्ट पूरे अच्छे से क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना चाहते, यहाँ तो केवल मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आ रहा हूँ, वहाँ आपको हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चन के प्रैक्टिस सेट सॉल्व कराए जाते हैं बहुत ही अच्छे ढंग से। तो आप अर्जुन बैच में इनरोल करके बहुत ही अच्छे ढंग से और अच्छे से, तो बहुत सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस, तो सबसे ज्यादा वेटेज तो Mental Ability का ही होता है ना, मैथ्स के 20 क्वेश्चन, लैंग्वेज के 20 क्वेश्चन और 40 क्वेश्चन Mental Ability के। तो आपको बहुत ही अच्छे ढंग से पढ़ाई करना है और कमेंट बॉक्स में आंसर अपने लिखने हैं, और सभी को वीडियो को लाइक तो करना ही है, शेयर कीजिए दोस्तों से। फिर मिलते हैं इसी प्रकार के वीडियो के साथ।